अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब। तो कैसे हैं आप सब, खैरियत से हैं? बहुत ही अफसोस वाली न्यूज़ आज सऊदी अरब में हुआ है और ये सुबह का ही मामला है और मैं अभी आपको बता रहा हूँ क्योंकि तफसील में मामला नहीं आ रखा था, इसकी वजह से मैंने दोपहर में भी नहीं बताया। तो मक्का जा रहे थे उमरा करने के लिए लोग और रास्ते में ब्रेक फेल हो गई बस का और 28 लोग से भी ज़्यादा घायल हैं और 20 लोगों की मौत भी हो गई है। और भी बहुत सारी न्यूज़ है, जैसे कि अगर आप मक्का जा रहे हैं तो शायद आपको रास्ते में रोक दिया जाए बिना परमिट के। अगर आप सऊदी में काम करते हैं तो ये एक और न्यूज़ है जो कि आपके ऊपर 15 साल का जेल और 10 लाख riyal का जुर्माना लग सकता है। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा लास्ट तक ताकि आपको पूरी न्यूज़ मालूम हो जाए। हो सके तो वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। न्यूज़ जानते हैं। सबसे पहले मैं आपको शेयर करूंगा यहाँ पे सऊदी अरब में अगर कोई भी पैसा मांगते हुए रास्ते में दिख जाता है, रमज़ान के टाइम पे मैं आप सबको वार्निंग देता हूँ कि हमारे बहुत सारे बांग्लादेशी हैं, Indian हैं, बहुत सारे लोग मौलवी साहब जो अपने इंडिया से जाते हैं सऊदी अरब, बोलते कि हमें यहाँ पे चंदा लेने के लिए आए हैं, हम यहाँ पे ये करने के लिए आए हैं, वो करने के लिए आए हैं, और हम मतलब अपना नाम बनाने के लिए भी लोग पहुँच जाते हैं वहाँ पे। तो ये वीडियो आपके सामने आप देख रहे होंगे, ठीक है, ये वीडियो आपके सामने है और मैं इसको छोटा करता हूँ, बड़ा नहीं करूँगा वरना कॉपीराइट आ जाएगा। अगर ये लेडीज़ है, इसी के साथ में ये भी Indian है, पाकिस्तानी है, बांग्लादेशी है, किसी को कोई पता नहीं है। ये देखिए यहाँ पर ये बैठे हुए हैं भाई साहब, कैसे लेके बैठे हुए थे। ये देखिए ये पूरा रमज़ान का वीडियो पूरा ही पूरा का पूरा वायरल है और ये देख रहे हैं पूरा रोड पे कैमरा लगा कर ये घूम रहे हैं। अल अखबारिया पर ये वीडियो आई है एक घंटे पहले और सबको गिरफ्तार किया गया है। देखिए किसके पास से कितना पैसा मिला है, इसमें हर एक देश के लोग शामिल हैं। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि याद रहे कि हम लोग जो इंडिया से जाते हैं तो नॉर्मल हैं, लेकिन बहुत सारे हमारे जो उमरा हज पे जाते हैं ना अपना नाम बनाने के लिए, मैं सऊदी अरब से पैसा लेके आ रहा हूँ, ये लेके आ रहा हूँ, वो लेके आ रहा हूँ, आधा से ज़्यादा पैसा वो अपने बैंक अकाउंट के अंदर ही डलवा लेते हैं और थोड़ा बहुत पैसा मस्जिद के नाम पे या किसी न किसी फ़ंड के नाम पे वो उनके खाते में डलवाते हैं, क्योंकि मेहनत तो सारी ये कर रहे हैं ना वहाँ पे जा कर के। तो इसीलिए सऊदी गवर्नमेंट आपको वार्निंग देती है कि किसी भी ऐसे लोगों को आप पैसा नहीं देंगे। अगर आपको लगता है मेरी बात से बुरा लग रहा है तो आपको मैं बोलना चाहूँगा, आप इंडिया से बिलोंग करते हैं, पाकिस्तान से, दुनिया के किसी भी कोने से बिलोंग करते हैं, अगर आपको लगता है कि आपका पैसा सही जगह पर पहुँचना चाहिए इंडिया में या किसी भी देश में जहाँ के हैं आप, अपने घर पे पैसा भेजिए और अपने आसपास वाले लोगों को डोनेट करवाइए। अपने घर पे पैसा भेज के अपने मस्जिद में पैसा लगवाइए, अपने घर पे पैसा भेज के किसी रिश्तेदार के यहाँ लगवाइए। लेकिन कोई जा रहा है आपके यहाँ पे, भाई आओ पैसा दो, आप भी फंसेंगे, जो लेने गया वो भी फंसेगा, फंस गया फंस गया, नहीं फंसा तो वो पैसा सही जगह पे नहीं पहुँचता है। डोनेशन कभी भी सही टाइम पे नहीं पहुँच पाता क्योंकि ऑथेंटिकेशन नहीं हो पाता है ना।
मेरी बात बुरी लगी क्योंकि बहुत सारे लोगों को पकड़ा गया, इसलिए कड़वा सच बोल रहा हूँ। बहुत सारे लोगों को पकड़ा गया, ये तो वीडियो बना करके वायरल कर दिया इन लोगों ने। अब इनमें जो भी हैं सो पकड़े जाएंगे, पकड़ना ही पकड़ना है। बहुत सारे लोगों की आदत बन चुकी है यहाँ पे। यहाँ तक तो यार मक्का मदीना के सामने में, हरम शरीफ के सामने में लोग पैसा मांगते हैं, झूठ, खुला झूठ बोलते हैं। आपके साथ कभी हुआ है? अगली अपडेट में आपको शेयर करूंगा। बहुत ही अफसोस है। और स्टार्टिंग में आपने वीडियो भी देखी है, जो कि आपने देखा कि जलता हुआ वीडियो है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये देख लीजिए, ये ये देखिए किस तरीके से धुआं उठ रहा है पूरा, देखिए फ्लाईओवर पे। तो मामला हुआ क्या है, जो एक्सीडेंट हुआ है, आभा, शॉर्टकट बताता हूँ मैं, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा। आभा जो है ना, आभा की तरफ से आ, मक्का आ रहे थे लोग, उनतीस बस से आ रहे थे, जिसमें उनतीस लोग घायल हो गए और बीस लोगों की मौत हो गई। देख लीजिए यहाँ पे लिखा है, जो भी हज करने के लिए जा रहे थे, एक बस पलट जाने की वजह से आग लग गई, जिसमें बीस उमराह करने वाले लोग थे। बीस लोग जो है इंतकाल कर गए, उनतीस लोग घायल हो गए। जिसमें ब्रेक, देखिए यहाँ पे लिखा है, ब्रेक फेल होने के बाद यात्री बस निरंतर मतलब कि अपना जो है स्टीयरिंग वो खो बैठा और वो जाके पुल से टकरा गया और इसकी वजह से वो बस पूरा धुआं धुआं हो गया और इस तरीके का बुरा हादसा हो गया। रमज़ान के टाइम पे ऐसा हादसा नहीं होना चाहिए। रमज़ान छोड़िए, कभी भी ऐसा हादसा नहीं होना चाहिए। बताइए, बीस लोग रास्ते में ही अल्लाह के रास्ते में निकले थे और इनका यहीं तक सफ़र था। इसीलिए कहते हैं बहुत सारे भाई हमारे उमरा हज पे जाते हैं तो वीडियो वगैरह रिकॉर्ड करने लगते हैं, उनमें मैं भी शामिल हूँ। एक एक पल रिकॉर्ड करते हैं, उनमें मैं भी शामिल हूँ, मैंने भी वीडियो बनाई है। हर एक चीज़ की फ़ोटो डालेंगे, उनमें मैं भी शामिल हूँ, मैं भी अपना नाम इंक्लूड कर रहा हूँ, बकट, लेकिन ये सही नहीं है। कल कल नहीं परसों एक अपडेट आई थी जो मैंने आपको नहीं बताई जानबूझ के, बट मैंने कहा यार बताना चाहिए। हमारे यहाँ पहले जब उमरा हज में लोग आते थे तो फ़ोटो का कोई सिस्टम ही नहीं था, लेकिन अब जो भी लोग आते हैं वो दिखावे के लिए आते हैं कि हम उमरा करने आए और हज करने के लिए आए। सोशल मीडिया पर पहले ही पता लग जाता है कि ये उमरा हज करने के लिए आए हैं, तो वो बात नहीं रह जाती जो बात छुपा छुपा के रहती है। तीन महीने पे पहुँचे उमरा करने के लिए, वहाँ से फिर आए, then सब लोग घर के बाहर खड़े रहते हैं कि अरे कैसा था, क्या नहीं था, क्या नहीं था। लेकिन यहाँ तो फ़ोटो ही मालूम पड़ जा रहा है, अरे ऐसा था, वैसा था, वैसा था, ये चीज़ें हैं। तो हम फ़ोटो के पीछे भाग गए हैं। मैं अपना नाम भी इंक्लूड कर रहा हूँ क्योंकि मैंने भी उमरा किया है, मैंने भी वीडियो बनाई है, बट वीडियो बाद में बनाई, पहले मैंने सारा काम कंप्लीट किया, नीयत जिस नीयत से गए थे उसके बाद मैंने सारी चीज़ें की हैं। आप ब्लॉग देखेंगे तो आपको पता लग जाएगा। बहुत अफसोस की बात है, ऐसा नहीं होना चाहिए। अफसोस, अल्लाह ताला इन सभी को जन्नत अता फ़रमाए, अल्हम्दुलिल्लाह। अगली न्यूज़ में आपको शेयर करूँगा। आ, मक्का में एंट्री कर रहे हैं आप तो ध्यान से सुनिए, कुछ अच्छा भी है कुछ बुरा भी है, ध्यान से देखिए। थंबनेल पे मैंने लिखा हुआ था, मक्का में प्रवेश, मक्का में जाने के लिए चेक पोस्ट लगाया गया है, उमरा परमिट की जांच की जा रही है। ध्यान रहे आप लोगों को उमरा परमिट लेना होगा अगर आप उमरा हज करने के लिए जा रहे हैं तो। ऊपर में इतना लंबा चौड़ा इन्होंने लिखा है, मैं सीधा सीधा लास्ट में नीचे पढ़ने के लिए आऊँगा आपसे कि अगर आप लोगों ने एहराम पहना हुआ है और आप उमराह के लिए जा रहे हैं, मतलब आप लोग रास्ते में ही पहले ही एहराम पहनकर आ रहे हैं और आप गाड़ी में हैं, आप उमराह करने जा रहे हैं और आप या नमाज़ पढ़ने के लिए जा रहे हैं, तो आपको कोई भी पुलिस नहीं रोकेगी, ना ही आपसे परमिट मांगेगी। आपने अगर उमराह करने जाना है, अगर आप रास्ते में ही एहराम पहन रखे हैं और आप मस्जिद में नमाज़ भी पढ़ना चाहते हैं तो आपको परमिट की ज़रूरत नहीं है। अगर कोई रास्ते में पीछे से ही आ रहा है और वो सोच रहा है कि हम चलो यार उमरा कर लेते हैं, बट ऐसे नॉर्मल फॉर्मल ड्रेस में है, तो उनको परमिट की ज़रूरत है, वरना मक्का में एंट्री नहीं होगी। आपको रास्ते से यू टर्न लेके वापस आना पड़ेगा। नूसक एतमरना ऐप का नाम नूसक रख दिया गया है। नूसक ऐप डाउनलोड करके आप परमिट लीजिए, ऐप सर से वो कनेक्ट होगा, मोबाइल नंबर से वेरिफिकेशन कीजिए, आपके पास परमिट होगा। लाल का बटन लाल लाल होगा, हरा होगा और ग्रीन होगा, तीनों का लाल, हरा और ब्लू करके होगा, तीन कलर में आप देख लो। लाल का मतलब क्राउड ज़्यादा होता है, हरा का मतलब क्राउड नहीं है, भीड़ नहीं है, तो वो आप ऑप्शन देख लेना। riyal रेट की बात करेंगे, riyal रेट चल रहा है अच्छा खासा अल्हम्दुलिल्लाह। और riyal रेट कल भी मैंने आप लोगों को बताया था, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं riyal रेट आपको इक्कीस रुपये बिरानवे पैसे का चल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप किसी भी करेंसी से कहीं से भी भेजते हैं, इंडिया से तो इंडिया भेजते हैं तो साढ़े इक्कीस रुपये के आसपास रेट चले रहा है। अच्छी बात है, पचास पैसा घटा है तो मुबारक हो, अच्छी बात है, हमारा इंडिया का पैसा मजबूत हो रहा है, घबराने की बात नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। ये थी कुछ न्यूज़ जो आपको शेयर किया हूँ, नए हैं तो शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, दुआ में याद रखिएगा। और कोई भी चंदा वंदा ले रहा है तो यार मत लीजिए। अभी भी मैंने बहुत सारे न्यूज़ इसमें कट कर दी है क्योंकि वो न्यूज़ आपके काम की नहीं है। जो न्यूज़ मेन होती है वही मैं आप तक पहुँचाता हूँ और आपका टाइम वेस्ट करने की मेरा कोई भी टाइम वेस्ट करने का मेरा कोई भी इंटेंस नहीं है। बहुत शुक्रिया, दुआ में याद रखिएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और आप लोग कहीं भी हैं तो मैंने कहा था मेरे लिए कोई खजूर ले आओ, शायद किसी ने सुना नहीं, कोई बात नहीं, क्योंकि आप पहचानते नहीं ना मेरे को आप लोग, अगर पहचानते तो ले आते यार, मैं पैसा भी दे दूंगा आपको। अगर आप दिल्ली आ रहे हो, आसपास कहीं भी आ रहे हो तो मेरे लिए खजूर ले आना। अल्लाह हाफिज़।